डेली न्यूस की ट्रवल सिरीज में आपका स्वागत है विदेश घूमना अधिकांश लोगों का सपना होता है इसके लिए कई लोग अपनी कमाई से हर महीने कुछ रकम विदेश यात्रा के लिए बचा कर रखते हैं कई महीनों, सालों तक सेविंग करने के बाद वो किसी देश में घूमने का प्लान बनाते हैं हलाकि विदेश घूमना हर किसी के बसकी बात भी नहीं है तुकि इसके लिए काफी पैसे जोने पड़ते हैं दरसल विदेश घूमने का सपना देखने वाले अधिक्ता लोगों को लगता है कि भारत में विदेशों की तरह घूमने लायक खुबसूरत जगहें नहीं है अगर आप भी ऐसा सोचते हैं, तो आपकी सोच बिलकुल गलत है विदेश की सेर करना भूल जाएंगे कि आप भी देश की सेर करना भूल जाएंगे मंडी, हिमाचल प्रदेश अगर आप स्कॉटलेंड जाकर हर्याली और प्रकरतिक संदरता के बीच अपनी छुट्टियां बिताना चाह रहे हैं तो इससे पहले हिमाचल प्रदेश की मंडी का दिरार जरूर कर ले यहां की हर्याली, हरी भरी वादियों को देखकर आप इसके दिवाने हो जाएंगे उत्राखंट उत्राखंट की ओली की खुब्सूरती देखकर आपका मन घर वापस जाने का बिल्कुल नहीं करेगा ओली की प्राकर्तिक सुंदर्ता इतनी मनमखक और आकरशक है कि अलास्का की खाड़ी के खुब्सूरत नजारे भी इसके आगे फीके पड़ जाएंगे अगर आप उचे उचे पहाड और खुब्सूरत वादियों के बीच अपने वेकेशन्स को इंजॉय करने की सोच रहे हैं तो इसके लिए आपको ऑस्टेलिया जाने की जरूरत नहीं है आप भारत के लदाक में जाकर उचे उचे पहाड और प्रकरती के खुब्सूरत नजारों को देख सकते हैं सुजजर लैंड जाकर लोगों को भले ही जन्नत में होने का हैसास होता हो लेकिन भारत में भी एक सुद्जर लैंड है जिसे देखकर आप उसके दिवाने हो जाएंगे अगर आप एक बार कश्मीर के गुलमर्ग और सोनमर्ग का दिदार करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आप जन्नत में अपनी छुप्टिया एंजॉय कर रहे हैं अंडमान और निकोबार अगर आप विदेश के किसी आईलेंड पर जाकर अपने वेकेशन्स को यागगार बनाने के लिए काफी समय से सेविविंग कर रहे हैं तो एक बार आपको भारत के अंडमान और निकोबार आईलेंड का दिदार जरूर करना चाहिए यहां के विशाल समंदर, खुबसूरत नजारे और वाटर स्पोर्स आपका दिल जीत लेंगे यकीनन भारत के ये परटन स्थल, प्राकर्टिक सुंदर्ता और खुबसूरत नजारों के मामले में विदेश की किसी भी मशूर परटन स्थल से कम नहीं है ऐसे में अगर आप विदेश जाने की सोच रहे हैं तो वहाना जाकर भारत के इन जबों पर विदेश की सैर जैसा आनन दुखा सकते हैं धन्यवाद